हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप अच्छे से होंगे। हिस्ट्री में bitcoin की टोटल तीन halving हो चुकी हैं और चौथी जो halving होनी है वो होनी है अप्रैल 2024 में। इससे पहले जो 2012 वाली bitcoin halving थी वो तो मैं एक्सपीरियंस नहीं कर पाया, मुझे उस वक्त bitcoin और cryptocurrency का नहीं पता था। मैं एंटर हुआ हूँ cryptocurrency की फील्ड में 2013 में, 13-14 में मुझे पता लगना शुरू हुआ तो मैंने इसके ऊपर रिसर्च करना स्टार्ट की। 2016 में जब halving आई है मैंने उसको एक्सपीरियंस किया है, फिर 2020 में आई है एक्सपीरियंस किया मैंने उसको halving को कि price मूवमेंट कैसी होती है bitcoin की और अदर आल्ट कॉइन्स की। अब मेरी ये थर्ड halving होगी, मतलब चार में से तीन halving का एक्सपीरियंस मुझे हो जाएगा बशर्ते ज़िंदगी। तो हमेशा जो price मूवमेंट है ना, देखें जो मोस्ट ऑफ द जो trdaers हैं वो bitcoin और बुल रन को एसोसिएट करते हैं bitcoin halving के साथ, ठीक है। लेकिन अगर आप डाटा उठा के देखें ना तो bitcoin halving के जो करीब डेट्स होती हैं ना, वहाँ पे जाके bitcoin हमेशा डंप हुआ है, ठीक है, आल्ट कॉइन्स हमेशा क्रैश हुए हैं। 2020 में शायद आप होंगे, नहीं होंगे तो आपको मैं बता देता हूँ, जिनको जो जिन्होंने एक्सपीरियंस किया है 2020 वाला bitcoin halving का इवेंट, उनको पता था कि जिस दिन halving होनी थी bitcoin उस दिन क्रैश हो रहा था, आल्ट कॉइन्स क्रैश हो रहे थे, उसके बाद bitcoin ने अपना हाई बनाया था, ठीक है। हालांकि हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि halving से पहले पहले bitcoin को ऊपर चले जाना चाहिए हर halving में। 2016 में डिफरेंट एक्सपीरियंस था, 2020 में डिफरेंट था, अभी 24 में डिफरेंट होगा। वो क्या डिफरेंस होगा इसी के ऊपर मैं आज की वीडियो बनाऊंगा bitcoin की price prediction के हवाले से कि halving के करीब कितनी price होगी और अगर halving के बाद bitcoin ने पंप होना है तो 2024 का लास्ट तक bitcoin की price कितनी हो सकती है। अकॉर्डिंग टू माय एक्सपीरियंस मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन आ, जो मैं आपको बताऊंगा उससे आप अच्छा खासा प्रॉफिट ज़रूर कमा लेंगे, चाहे bitcoin नीचे जाएगा चाहे ऊपर जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखें 2020 में, 2016 में halving के पहले bitcoin अच्छा खासा पंप हुआ था, ठीक है। 2020 में halving के बाद bitcoin पंप हुआ था, मतलब ये अनप्रडिक्टेबल सी सिचुएशन होती है। एसोसिएट लोग करते हैं कि halving के साथ कि bitcoin की halving आएगी तो bull run आएगा, ऐसा नहीं होता है। अगर आप जो लोग 2016 में, 15 में, 14 में ट्रेड करते थे, क्या आपको पता है कि साल में तीन तीन bull run होते थे? हमने मंथ लगाए होते थे कि दिसंबर मंथ बुलिश होता था और जब ये न्यू ईयर आता था ना चाइनीज़ का फेब में, तब मार्केट क्रैश होती थी, सेलिंग प्रेशर आता था। फिर उसके बाद जून जुलाई बुलिश होता था, फिर सितंबर बुलिश होता था, दरमियान वाले मंथ बेरिश होते थे। हमने ये उस वक्त इतनी अपॉर्चुनिटीज़ होती थी। अभी टोटल मार्केट कैप पे आपको लाखों कॉइन्स नज़र आ रहे होंगे, उस वक्त गिनती के कॉइन्स होते थे। कॉइन बेस जब मैंने देखा है तो उस वक्त सिर्फ और सिर्फ लाइट कॉइन होता था उसके ऊपर, कॉइन बेस एक्सचेंज के ऊपर, तब बाइनेंस भी नहीं होती थी और इसके अलावा सिर्फ एक बिट्रैक्स होती थी, वो बंद हो चुकी है। पोलोनिक्स भी बाद में आई है, ठीक है। तो कॉइन बेस था, कॉइन बेस के ऊपर दो तीन कॉइन्स होते थे, ethereum, bitcoin और लाइट लाइट कॉइन, और फोर्थ कॉइन जो इसके ऊपर लिस्ट हुआ था वो था रिपल। तो ये चंद एक कॉइन्स होते, इनमें ही bull run आता था और उसके बाद price नीचे आ जाती थी।
अभी जो थर्ड जो मेरा एक्सपीरियंस है तो ये फोर्थ है, ठीक है, जो मेरा एक्सपीरियंस होगा उसके मुताबिक जो bitcoin ज़ोर लगाएगा, ठीक है, वो लगाएगा bitcoin halving से पहले पहले, ठीक है। अप्रैल में bitcoin की halving है, उस वक्त मुझे लग रहा है कि शायद जो है वो सेलिंग प्रेशर आना चाहिए। ये ईटीएफ की वजह से जो आपको अब रोज़ रोज़ पंप देखने को मिल रहे हैं bitcoin की price में, ये bitcoin की जो ईटीएफ अप्रूव हुआ है, स्पॉट ईटीएफ, उसकी वजह से है। इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स अब अपना पैसा डाल रहे हैं क्योंकि अब उनको इसमें सिक्योरिटी नज़र आ रही है। पहले वो कह रहे थे ये एक वोलेटाइल एसेट है, अब पूरी दुनिया इसमें आ रही है। मुझे पता है अगर आप मेरी यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देखें, अगर आप यूट्यूब के ऊपर हैं तो आ, आ, आपको पता होगा। वैसे ये मैं वीडियो अपनी उसके ऊपर भी करूँगा, Tiktok Account के ऊपर भी अपलोड करूँगा, ठीक है। अच्छा, यूट्यूब के जो पुराने मेंबर्स हैं, मेरी पुरानी वीडियोस उठा के देख रहे हैं, उस वक्त मैं कहता था कि जब इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स ने आना है तो bitcoin हाथ नहीं आएगा, ठीक है। अभी तो इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स नहीं है, तब क्या बातें होती थी, bitcoin एक बबल है, बस्ट हो जाएगा, bitcoin में कुछ रखा नहीं है, bitcoin जुआ है, bitcoin फलाना टमकाना, पता नहीं क्या क्या होता था। क्या आपको पता है सिर्फ मिलियंस में मार्केट कैप हुआ करता था 2015-16 में, कि एक बंदे ने सारा पैसा निकाला तो मार्केट गई, ठीक है, इलोन मस्क ने पैसा निकाला तो मार्केट गई, सही है। अब देखें ये ट्रिलियन में पहुंच चुका है और इसने एक न एक दिन हंड्रेड ट्रिलियन को भी करना है, क्रॉस करना है इस मार्केट ने। वो कब होगा? सताईस में, तीस में। इसका इतना ब्राइट फ्यूचर है, ये बैंक वैसे ही बंद हो जाएंगे। कौन सी करेंसीज आएंगे? डिजिटल करेंसी, क्योंकि इंटरनेट का दौर है, इंटरनेट भी थर्ड फेज़ में एंटर हो रहा है, वेब थ्री के दौर में हो रहा है एंटर। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की आपको बातें नज़र आ रही हैं ना, एप्लीकेशन में ये कर लो वो कर लो, सही है, ये सारे इंटरनेट के तो कमाल आते हैं, तो इंटरनेट की मनी नहीं आगे आना है, सिंपल सी बात है ना। अच्छा जी, मैं बात कर रहा था कि इस दफ़ा जो ज़ोर लगाएगा ना bitcoin, वो लगाएगा halving से पहले पहले। कुछ लोग halving कहते हैं, कुछ halving कहते हैं, तो प्रोनाउंसिएशन के चक्करों में ना पड़िएगा, काम की बात है वो ज़रा सुन लें। और जो आल्ट कॉइन्स हैं वो भी जो पंप मारेंगे वो अप्रैल से पहले पहले एक्सट्रीम पंप मारेंगे, ठीक है। जितना प्रॉफिट बुक कर, कर सकते हैं ना आप, उतना प्रॉफिट आप बुक कर लेना, बाकी रख लेना, सीड मनी एटलीस्ट निकाल लेना अगर आपको लगे बाद में भी ये एक्सटेंड होगी रैली। वो मैं आपको अभी बताता हूँ कि मेरी price prediction क्या है bitcoin के हवाले से, ठीक है। इसके अलावा telegram चैनल के ऊपर मैं आपको हमेशा बताऊंगा कि telegram चैनल के ऊपर अभी आप मतलब आल्ट कॉइन्स में एंट्री करनी चाहिए, एग्जिट करनी चाहिए। मैंने आपको पहले भी काफ़ी दफ़ा एग्जिट करवाया कि bitcoin क्रैश हो सकता है, आल्ट कॉइन क्रैश हो सकता है, निकल जाएँ। रिसेंटली अभी दस हज़ार डॉलर का डंप आया तो वो मैंने आपको वक्त से पहले बताया कि सेलिंग प्रेशर आ सकता है, वो देखिए उसमें आया है, ठीक है। अगर तो आप यूट्यूब के ऊपर वीडियोज़ देख रहे हैं तो आपको ये नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आपको मार्केट की फ्री अपडेट्स भी दी जाती हैं और फ्री में बाइंग एंड सेलिंग सिग्नल्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। रिसेंटली अगर आप देखें तो कुछ कॉइन्स नियर प्रोटोकॉल है वो फाइव एक्स प्रॉफिट दे के गया, फ्री ऑफ कॉस्ट में मैंने बताया था, ठीक है। R S R three X profit दे के गया है, ठीक है। रिफ कॉइन जंप पे मार रहा है। इसके अलावा भी देखें वो लंबी लिस्ट है, कोई three X four X five X वो प्रॉफिट दे चुके हैं। अभी भी काफ़ी कॉइन्स ऐसे हैं जो कि मार्केट क्रैश का वेट कर रहा हूँ, फिर मैं उनका सिग्नल दूंगा, वो भी four X five X easily profit दे जाएंगे। अगर आप टिकटॉक के ऊपर ये वीडियो देख रहे हैं तो फिर आप youtube channel पर जाएँ, मेरे Crypto Notes उसका नाम है, उसके ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो में आपको लिंक मिल जाएगा। telegram channel आप ज्वाइन कर लें, वहाँ पे आपको मार्केट की इंस्टेंट अपडेट्स दी जाती हैं। अब बात आते हैं बात पे कि bitcoin की halving आ रही है अप्रैल में। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ उन्नीस अप्रैल एक्सपेक्टेड डेट है, तब तक ये जो रिवॉर्ड है I think so ये जो ब्लॉक साइज है उस तक अचीव कर लेगा, ठीक है। और ये six point two five B T C से three point one two five B T C तक ये पहुंच जाएगा, ओके। इसका जो रिवॉर्ड है माइनर्स का, ये माइनर्स का स्पेसिफिक रिवॉर्ड है। इसको, इसको हम ज़्यादा तवज्जो क्यों देते हैं, क्योंकि मार्केट वेल्स में नंबर वन पे एक्सचेंजेस हैं, नंबर टू पे आते हैं माइनर्स जिनके पास ज़्यादा bitcoin होते हैं, नंबर थर्ड पे आते हैं इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर जिनके पास ज़्यादा bitcoin होते हैं। ये सेल जब करती हैं या बाई करती हैं तो जो है वो काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है bitcoin की price पे, कभी ऊपर जाती price कभी नीचे आती है। ये इसको टू सम एक्सटेंट हम कह सकते हैं, इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं ये जो तीन बंदे हैं, ठीक है। तो ये माइनर्स का जो सेकंड नंबर पे स्टैंड करते हैं जिनके पास ज़्यादा bitcoin होता है उनका इवेंट है, ठीक है। तो ये bitcoin के थोड़े दिन पहले से मुझे लग रहा है सेलिंग प्रेशर स्टार्ट हो जाएगा। अभी bitcoin ऊपर से ऊपर जाता जाएगा, अपना ऑल टाइम हाई भी तोड़ सकता है, सही है। और ये bitcoin के थोड़े अप्रैल है ना, कितनी डेट है, उन्नीस अप्रैल है ना, दस अप्रैल के बाद आप ज़रा अलर्ट हो जाना, क्योंकि माइनर्स के पास जो bitcoin होंगे वो उसको सेल कर सकते हैं, क्योंकि माइनर्स रिवॉर्ड भी कम हो जाएगा, ओके। तो bitcoin की halving के एक दो मंथ तक सेलिंग प्रेशर रहेगा, ये मैं आपको बता दूं, अप्रैल मई जून तक सेलिंग प्रेशर रहेगा। लेकिन ये जो 2024 में ये अपना हाई जो लगाएगा ये एक लाख डॉलर को क्रॉस कर सकता है, इसमें इतनी ज़्यादा पोटेंशियल है। आई मे बी रॉन्ग क्योंकि ये फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, लेकिन अपने एक्सपीरियंस की बेस पे आपको बता रहा हूँ, एक लाख डॉलर को क्रॉस कर देगा। उसके बाद जो क्रैश होगा वो सत्तर हज़ार डॉलर के राउंड अबाउट क्रैश होगा। तो ये फ्लक्चुएशन रहनी है 2024 में। अब इसको अगर आप माइंड में रख के करेंगे ना ट्रेड तो आपको आल्ट कॉइन्स में प्रॉफिट होगा। इसमें bitcoin के इकोसिस्टम वाले जो कॉइन्स हैं, अगर आप मेरे youtube channel पे हैं तो मैंने आपको बताया हुआ है कि आपने कैसे फाइंड आउट करने इकोसिस्टम वाले कॉइन्स, ठीक है। और बाकी जो ethereum का ई टी एफ आ रहा है तो आप जो लेयर टू वाले टोकन है उसकी तरफ ज़रा ज़्यादा फोकस करेंगे इस बुल रन में, ठीक है। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ रहा है, ठीक है, और एन एफ टीज़ आ रहे हैं। ये जो चार कैटेगरीज हैं इनमें एक्सट्रीम बुल रन आ सकता है, सही है। तो मेरी price prediction 2024 में है कि ये एक लाख डॉलर, एक लाख का मतलब है ninety five thousand, ninety nine thousand, ninety seven, ninety, ninety के ऊपर।
इतना जाके जब क्रैश आएगा तो ये सत्तर हज़ार डॉलर तक आएगा। बाद में फिर देखा जाएगा कि बियर मार्केट है कि ये एक्सटेंड होती है कि आगे से आगे जाती है, क्योंकि मार्केट ने पंप करके एकदम से बड़ा क्रैश भी लेना है। तो ये 2024 की फ्लक्चुएशंस है। मेरे मुताबिक bitcoin को ऐसे मूव करना चाहिए, हाल्विंग का ऐसे इंपैक्ट होगा। इस दफ़ा हर हाल्विंग पिछली हाल्विंग से डिफरेंट होती है। अगर आपको लगता है कि आपको वन परसेंट भी नॉलेज मिला है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Happy trading, take care, bye bye.